हेलो स्टूडेंट, जैसा कि आप सभी देख रहे हैं, हम लोग पढ़ रहे थे Bhasa vichar। अभी hindi फर्स्ट की बुक उपलब्ध न होने के कारण हम लोग hindi सेकंड पढ़ रहे हैं। जैसे ही hindi फर्स्ट की किताब हमको उपलब्ध हो जाएगी, हम आपको hindi फर्स्ट पढ़ाना शुरू करेंगे। तो हम लोग सबसे पहले पढ़ रहे थे Bhasa vichar। Bhasa vichar में आपने पढ़ा भाषा का ज्ञान। भाषा वह साधन है जिसके द्वारा मनुष्य बोलकर, सुनकर, लिखकर व पढ़कर अपने मन के भावों या विचारों का आदान प्रदान करता है। पृष्ठ संख्या पाँच हम लोग पढ़ चुके थे। भाषा दो, भाषा के दो रूप होते हैं, एक मौखिक भाषा या दूसरा लिखित भाषा। तो मौखिक भाषा और लिखित भाषा के विषय में हम लोगों ने पढ़ा था। तीसरे नंबर पे आता है हम लोगों का सांकेतिक भाषा। सांकेतिक भाषा पृष्ठ नंबर छः पे है, आप लोग देखें। सांकेतिक भाषा में बताया जाता है कि जब संकेतों इशारों द्वारा बात समझाई और समझाई और समझी जाती है, वह सांकेतिक भाषा कहलाती है। जैसे चौराहे पे खड़ा यातायात को नियंत्रित करता सिपाही, मूक बधिर व्यक्तियों का वार्तालाप आदि व्याकरण में सांकेतिक भाषा का अध्ययन नहीं किया जाता है। तो आप लोग देखे होंगे सांकेतिक भाषा में जैसे किसी चौराहे पे ट्रैफिक के लिए एक गार्ड खड़ा रहता है, वो संकेतों के माध्यम से इशारा करता है कि ये इधर से गाड़ियाँ इधर के इधर जाएँ। और मूक बधिर लोगों के लिए सांकेतिक भाषा मुख्य होती है, जो कि गूँगे बहरे लोग होते हैं। तो ये होता है सांकेतिक भाषा। दूसरे नंबर पे आपका आता है मातृभाषा। मातृभाषा क्या होता है? जो, जो भाषा बालक अपने परिवार से सीखता है वह मातृभाषा कहलाती है। राजेंद्र सिंह का जन्म जैसे पंजाबी परिवार में हुआ है, इसलिए वह पंजाबी बोलता है। कहने का मतलब यह है कि वह जिस पर, जिस परिवार का बालक रहेगा वही भाषा को बोलेगा, तो वह मातृभाषा कही जाती है। यानी कि बालक जिस परिवार में रहेगा, जिस परिवार में जन्म लेगा, वह उसके माता पिता जिस भाषा को बोलेंगे वही उसकी मातृभाषा हो जाती है। अब आइए आगे देखते हैं राष्ट्रभाषा क्या होती है। राष्ट्रभाषा वह भाषा जो देश के अधिकतर निवासियों द्वारा प्रयोग में लाई जाती है, राष्ट्रभाषा कहला जा, कहलाती है। सभी देशों की अपनी अपनी राष्ट्रभाषा होती है। जैसे अमेरिका की राष्ट्रभाषा अंग्रेजी है, जापान की राष्ट्र, राष्ट्रभाषा जापानी है, रूस की राष्ट्रभाषा रूसी है, फ्रांस की राष्ट्रभाषा फ्रेंच है, और अब हम लोगों को हिंदुस्तान की भाषा hindi है। तो ये सब राष्ट्रभाषा के अंतर्गत आते हैं।
और अगला भाषा आता है राजभाषा किसे कहते हैं। राजभाषा वह भाषा जो देश के कार्यालयों, राज्य की कार्यों में प्रयोग की जाती है, राजभाषा कहलाती है। जैसे भारत की राजभाषा अंग्रेजी तथा hindi दोनों है, तो अमेरिका की राजभाषा क्या हुई? अंग्रेजी हुई। अपने हिंदुस्तान की राजभाषा क्या है? hindi है, क्योंकि hindi अधिक मात्रा में बोली जाती है, इसलिए राजभाषा को hindi कही जाती है। मानक भाषा क्या होता है? मानक भाषा विद्वानों व शिक्षाविदों द्वारा भाषा में एक रूपता लाने के लिए भाषा के जिस रूप को मान्यता दी जाती है वही मानक भाषा हो जाती है। जैसे अपने भारत देश में कुछ विद्वान hindi भाषा में कुछ चेंजेस लाते रहते हैं, जैसे वो भाषा में लिखावट में तो हर प्रकार में कुछ चेंजेस लाते रहते हैं, तो वही जो है मानक भाषा होती है। जो विद्वान बता के कर देते हैं, दे देते हैं, वही मानक भाषा मान ली जाती है। आगे बता रहा है, पॉइंट भी दिया गया है। भाषा में एक ही वर्ण या शब्द के एक से अधिक रूप प्रचलित हो सकते हैं, ऐसे में उनके किसी एक रूप को विद्वान द्वारा मान्यता दे दी जाती है। जैसे यहाँ पे आप देख रहे होंगे, यहाँ पे कॉलम बना हुआ है, दो लाल हरे हरे कॉलम बने हैं, यहाँ पे दिया गया है। जिसे पहले हम लोग लिखते थे गई, ग और य, य में बड़ी ई की मात्रा लग गई तो गई पहले ऐसे लिखा जाता था, लेकिन अब इस बार कुछ विद्वानों द्वारा मानक रूप में यह शब्द परिवर्तित कर दिया गया, गई को ई में बदल दिया गया है, बड़ी ई के रूप में बदल दिया गया है। अंत हम लोग लिखते थे अ, उसके बाद आधा न त लिखते थे, तो पहले की भाषा ये थी, लेकिन अब ये भाषा नहीं है। अ में सीधा आप बिंदी लगा करके मानक रूप को दे दिया गया है। चाहिए में अंतर हुआ है। इसी प्रकार से ठंड है, ठंड में पहले अड़ा का जो है आधा अड़ा लिखते थे तो ठंड बंद लिखा जाता था, लेकिन अब केवल बिंदी लगाने से ठंड लिखा जाएगा। इसी प्रकार से शुद्ध है, शुद्ध को परिवर्तित कर दिया गया है। द्वंद्व है, द्वंद्व को भी इस तरह से परिवर्तित कर दिया गया है। तो आ, ये है हमारा क्या हो गया, यही है हमारा मानक रूप। जैसे विद्वानों ने बता दिया कि इस प्रकार से अब लिखा जाएगा, भाषा को सरल कर दिया, उसी प्रकार से ये हमारा मानक भाषा हो जाता है। अब आगे देखें, यहाँ पे दिया गया है hindi के मानक वर्ण और वर्तनी। तो यहाँ पे पॉइंट कुछ दिए गए हैं, इसको पढ़ लें। केंद्रीय hindi निदेशालय के अनुसार मानक hindi वर्तनी संबंधित प्रमुख बिंदु संयुक्त वर्ण पाई हटा करके घुंडी को आधा कर या हलंत बनाए जाते हैं, जैसे बच्चा पक्का चिन्ह भी।
संज्ञा शब्दों से पृथक तथा सर्वनाम शब्दों में मिलकर लिखे जाएँगे। तो संज्ञा है राम को, सर्वनाम उसको। तो इस तरह से कुछ पॉइंट दिए गए हैं। अब हम लोग पेज नंबर सात पे पढ़ेंगे। तो इधर आप लोग पॉइंट आप लोग पढ़ लीजिएगा अपने किताब से। अगले नंबर पे आता है हमारा बोली तथा भाषा में अंतर। तो बोली और भाषा में क्या अंतर होता है इसके विषय में जानें। भाषा का अल्प विकसित रूप बोली कहलाता है। इसका प्रयोग सीमित क्षेत्र में किया जाता है। इसमें प्रायः साहित्य की रचना नहीं होती है। बोली में लोकगीत व लोक कथाओं की रचना होती है, परंतु यह लिखित रूप में नहीं होते हैं। इसका प्रचलन मौखिक रूप में ही होता है। hindi भाषा की कुल अट्ठारह बोलियाँ प्रचलित है। इसके विपरीत भाषा बोली या विकसित रूप होती है। इसमें साहित्य की रचना की जाती है। इसका प्रयोग विस्तृत क्षेत्र में किया जाता है। भारतीय संविधान में बाईस भाषाओं को मान्यता दी गई है। प्रत्येक राज्य की अपनी भाषा, जैसे पंजाबी, पंजाब का पंजाबी, गुजरात का गुजराती, असम का असमिया, कश्मीर का कश्मीरी इत्यादि होते हैं। कहने का मतलब यह है कि बोली जो होता है वह जो है सीमित क्षेत्र, क्षेत्रों के लिए होता है, सीमित जगहों के लिए होता है। बोली अपना एक अलग होती है। बोली को किसी भी जगह बोला जा सकता है और इसको जो है लिखित भाषा में प्रयोग नहीं किया जा सकता है। बोली के अंतर्गत लोकगीत, लोक कथाओं की में रचना किया जा सकता है, लेकिन लिखित रूप से प्रयोग में नहीं लाया जा सकता। लेकिन लिखित रूप में क्या होता है, लिखित रूप में तो जो है मौखिक भाषा का ही रूप होता है, लेकिन hindi भाषा की कुल अट्ठारह बोलियाँ प्रचलित हैं। इसके विपरीत भाषा भाषा बोली का विकसित रूप होता है। तो जैसा कि आप सभी जानते हैं, भारतीय संविधान में बाईस भाषाओं को मान्यता दी गई है। अब बाईस भाषाओं में कौन कौन सी भाषा है भारतीय संविधान के अनुसार यहाँ देखें, पीले वाले ग्राउंड में देखें कुछ विशेष दिया गया है विशेष में। तो भारतीय संविधान में बाईस भाषाओं को मान्यता प्रदान की गई है। ये भाषाएँ हैं कौन कौन से हैं? पहला है hindi है, असमिया है, बंगला है, डोगरी है, बोडो है, उर्दू है, नेपाली है, गुजराती है, कन्नड़ है, कश्मीरी, कोंकणी, मैथिली, मलयालम, मराठी, मणिपुरी, उड़िया, पंजाबी, संस्कृत, संथाली, सिंधी, तमिल और तेलुगु। ये जो है बाईस भाषाएँ आपके भारतीय संविधान में मान्यता इन बाईस भाषाओं को दिया गया है। यहाँ पे अब देखें कुछ विशेष भी दिया गया है जो कि आप लोगों को अपने से पढ़ना है। hindi भाषा का महत्व पॉइंट है पहला, hindi भाषा अठहत्तर अठहत्तर करोड़ से भी अधिक भारतीयों द्वारा प्रयोग में लाई जाती है। दूसरा पॉइंट है, यह मुख्य रूप से उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, हरियाणा, दिल्ली तथा मध्य प्रदेश, हिमाचल प्रदेश, छत्तीसगढ़, बिहार आदि में प्रयोग की जाती है। इसी प्रकार से ये पूरे सारे पॉइंट आप सभी पढ़ लेंगे और आगे मैं जो है नेक्स्ट डे जो है पढ़ाऊँगा। Okay, thanks.